पापा, मम्मी को आप salary क्यों नहीं देते हो?
बेटा तुम्हें salary के बारे में कैसे पता चला?
ज़रूर इसकी माँ ने बताया होगा।
संध्या संध्या यहाँ आना।
हाँ जी, क्या हुआ?
ये क्या सिखा रही हो बच्ची को?
मैंने क्या सिखाया है? मतलब मैं कुछ समझी नहीं।
देखो ना, कैसी भोली बन रही है। बच्चे के कंधे पर बंदूक चलाना तो इससे सीखो।
माँ जी, मैंने क्या किया है?
घर के काम के लिए तुम्हें salary चाहिए?
मैंने उससे कुछ नहीं कहा।
तुमने नहीं कहा तो बच्चे के भोले मन में ये बातें कौन डाल रहा है?
पापा, मम्मा ने मुझे कुछ नहीं कहा। वो तो स्कूल वाली टीचर ने मुझे समझाया कि जो काम करता है उसे salary milni chahie. तो मम्मा भी तो सारा दिन काम करती है, मम्मा को salary क्यों नहीं मिलती?
बेटा मैं ऑफिस जाता हूँ, सुबह से शाम तक काम करता हूँ, तब कहीं जाके महीने भर में मुझे salary मिलती है।
लेकिन पापा, मम्मा भी तो सारे दिन काम करती है। सुबह पाँच बजे उठ जाती है, तब से मेरा टिफ़िन बनाना, आपका नाश्ता, चाय, आपकी टिफ़िन, आपके कपड़े, सभी काम तो मम्मा करती है, तो मम्मा को salary क्यों नहीं देते हो? क्या मम्मा को पैसे की ज़रूरत नहीं होती है? उन्हें भी तो मन करता होगा कुछ लेने का। अरे उसे अगर कुछ लेना होगा तो अपने पति से मांगने में क्या शर्म? पापा, हर छोटी छोटी बात के लिए हाथ फैलाना क्या अच्छी बात है?
माँ ये सही तो कह रही है, पैसों की ज़रूरत तो सभी को होती है। मैंने इसे कभी पैसे दिए ही नहीं, कभी जानने की कोशिश भी नहीं की कि इसे पैसों की ज़रूरत है या नहीं। ये बेचारी तो जिस दिन से इस घर में आई है तो बस मुंह बंद किए काम ही करती जा रही है।
अरे बेटा, मैं तो तेरी भलाई के लिए ही बोल रही हूँ, अगर इसे पैसे दे देगा तो ये बिगड़ जाएगी।
माँ ये दूध पीती बच्ची नहीं है कि बिगड़ जाएगी। जब ये पूरा घर संभाल सकती है तो पैसा भी संभाल सकती है।
लेकिन बेटा तू समझ मेरी बात को, तू मुझे पैसे देता है, मैं गृहस्थी चला रही हूँ, बाकी का बाहर का सामान तू लेके आता है, इसे क्यों चाहिए पैसे? क्या करेगी ये पैसे? दादी ये तुम क्या बात कर रही हो, क्यों ऐसी बात कर रही हो? अगर पापा आपको पैसा ना देंगे तो आपको कोई कैसा लगेगा? कहीं आप जाएं और आपके पास पैसे ना हो। सोच के देखो तो जरा, ये बित्ते भर की छोकरी कैसी बात कर रही है, इसकी माँ ने सिखाया है ये सारी चीजें।
माँ उसे मत डांटो, वो जो बोल रही है सही बोल रही है।
पापा मेरी बात सुनो, आप मेरी शादी करोगे और मैं ससुराल जाके मम्मी जैसी ज़िंदगी जीऊँगी। अगर मेरा पति मुझे पैसे नहीं देगा तो मैं कहाँ पाऊँगी पैसे और कैसे मैं जीऊँगी, बताओ आप।
बेटा मुझे माफ़ कर दे। संध्या, तुम भी मुझे माफ़ कर दो। मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है। मुझे आज एहसास हो रहा है कि मैंने इतने दिनों तक तुम्हारे साथ कितनी बड़ी अन्याय किया है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, एक शेयर ज़रूर करिएगा और एक कमेंट ज़रूर करिएगा कि हमारी बात से आप सहमत हैं या नहीं।
वैसे तो मुझे पैसों की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर दो पैसे आप हमें देंगे तो वक्त पड़े कभी काम में ही आएँगे। मैं कौन सा कहीं बाहर जाती हूँ कि मेरे पैसे खर्चे हो जाएँगे, बचत में ही तो आएँगे। और माँ जी, जिसको बिगड़ना होता है तो पैसे मिले या ना मिले, वो बिगड़ ही जाता है। आपने मेरे साथ इतना समय बिताया है, फिर भी आपको ऐसा लगता है कि मैं बिगड़ जाऊँगी? अगर आपको ऐसा लगता है तो रहने दीजिए, मुझे पैसे नहीं चाहिए।
नहीं माँ, ऐसा मत कहो। मेरी बेटी ने मेरी आँखें खोल दी। लो संध्या, इस पर्स में जितने भी पैसे हैं सब तुम्हारे हैं। आज के बाद तुम्हें किसी से के सामने हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं है। हर महीने तुम्हें पॉकेट मनी दी जाएगी, वो तुम्हारे पैसे हैं, तुम जो चाहो वो कर सकती हो।
वाह, मज़ा आ गया, मम्मा को पैसे मिल गए।